हैं। मेरा नाम dr. prashant dahire और मैं एक प्रिवेंटिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट हूँ। अभी मैं असिस्टेंट प्रोफेसर जो हमारा S R T R government medical college है, Ambajogai महाराष्ट्र, ये सेंट्रल महाराष्ट्र में आता है, मराठवाड़ा में आता है, लातूर के नज़दीक। वहाँ का जो गवर्नमेंट का मेडिकल कॉलेज है वहाँ पर मैं एमबीबीएस और एमडी के छात्राओं को मैं पढ़ाता हूँ। और दोस्तों, मेरी स्टोरी जो है शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगा। सबको पता है बहुत सारे लोगों को यहाँ इस जूम रूम में, लेकिन जिनको पता है उनके लिए मैं बता दूं कि दोस्तों, मैं जब असिस्टेंट प्रोफेसर बोल के काम कर रहा था, सॉरी पीजी, मैं जब पीजी था 2006 साल में, 2006 साल में मुझे डायबिटीज हुआ, डायबिटीज डिटेक्ट हुआ। 2010 में मुझे हाइपरटेंशन डिटेक्ट हुआ। और दोस्तों, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं एमबीबीएस हूँ, एमडी हूँ, फिर भी मुझे ये बीमारियां मुझे क्यों हुई है। और दोस्तों, सबसे खास बात, मैं गोलियां लेकर भी दोस्तों मैं इंसुलिन पे था। आई हैड अनकंट्रोल्ड डायबिटीज, मेरी जो डायबिटीज है अनकंट्रोल्ड थी। मेरा जो हाइपरटेंशन है गोली खाकर भी अनकंट्रोल्ड था। मैं इंसुलिन इंजेक्शन, पेट में इंजेक्शन इंसुलिन जो तीन वक्त, दिन में तीन वक्त लेता था, सुबह थर्टी यूनिट्स, दोपहर में थर्टी यूनिट्स और शाम में थर्टी यूनिट्स, ऐसा नाइन्टी यूनिट्स ऑफ इंसुलिन मैं दिन में लेता था। और दोस्तों, मैं दो बार सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया की वजह से दो बार ऐसा यमराज जी से टच करके भी आया हूं वापिस। <laughs> तो इसलिए अभी जो मैं लाइफ जी रहा हूं, this is bonus life. So मैं, मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो मेरी लाइफ चालू है ये दिस इज एक्स्ट्रा लाइफ, ये एक्स्ट्रा लाइफ चालू है मुझे। मेरी, मेरी फास्टिंग ब्लड शुगर, दो घंटे के बाद की blood sugar, they were always uncontrolled दोस्तों। मेरे, मुझ में शरीर में कुछ भी एनर्जी नहीं थी, मुझ में रात में नींद नहीं आती थी, हमेशा बॉडी पेन होता था और इसकी वजह से मैं बहुत परेशान था, मेंटली परेशान था। और इतनी सारी अगर डॉक्टर होकर भी अगर इतनी सारी तकलीफें अगर आपको हो तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि मुझे ऐसा मेंटली ऐसा फील हो रहा था कि वाई आई बिकेम डॉक्टर, मैं डॉक्टर किस लिए बना। अगर मैं खुद को ही ट्रीट नहीं कर सकता तो मैं मेरे मरीजों को या मेरे पेशेंट को या मेरे रिश्तेदार को, मेरे फैमिली मेंबर्स को, मेरे फ्रेंड्स को how I can give advice. So this is very very important दोस्तों। और ये सारा गोलियां खाकर आज की सिचुएशन, मैं आज भी बहुत सारे लोगों से बात करता हूँ, दिन में पचास से सौ लोगों से मैं बात करता हूँ, डायबिटीज, जिनको डायबिटीज है, जिनको बीपी है। लेकिन दोस्तों उनसे मैं जब बात करता हूं तो उनकी भी यही शिकायत है, गोलियां खाकर भी उनका जो ब्लड शुगर है, ब्लड प्रेशर है, वह कंट्रोल में नहीं है। गोलियां खाकर भी, सब कर कर भी उनके शरीर में एनर्जी नहीं है, उत्साह नहीं है, फ्रेश नहीं लगता, रात में नींद नहीं आती। ये कंप्लेन हर आदमी को है।
तो इसका हम क्या कर रहे हैं आज, हम जो बीमारी की जड़ है उसके ऊपर नहीं काम कर रहे। <laughs> हम जो है ऊपर वाली मलम पट्टी कर रहे हैं। मलम पट्टी यानी कि क्या, आपको शुगर है, शुगर की गोली खाओ, शुगर कम हो जाएगा। आपको बीपी है, बीपी की गोली खाओ, बीपी कम हो जाएगा। आपको नींद नहीं आ रही, ये लो नींद <laughs> नींद आने की दवा खा खाओ। आपको बॉडी पेन है, ये लो एनाल्जेसिक कॉम्बिफ्लैम खाओ। <laughs> तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, गोलियाँ खा खा कर उसको टेम्पररी रिलीफ तो मिलता है, लेकिन दोस्तों बीमारी की जड़ नहीं खत्म होती। और इसकी वजह से सिर्फ मैं नहीं दोस्तों, ऐसे हजारों लाखों लोग परेशान हैं आज। और इस गोलियों के अगर साइड ऑफ इफेक्ट्स अगर आप देखेंगे तो वो आदमी को खोखला बना रहे हैं आज। और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं, right. So this is very very essential. तो मेरा जो है डीएक्सएन से आने का पहले का सफर मैंने आपको बता दिया दोस्तों। मैं तो ढूंढ रहा था कुछ ना कुछ ऐसा मिरेकल चमत्कार मेरी जिंदगी में हो जाए <laughs> और मैं इस बीमारी से, इस सारी कठिनाइयों से मुझे छुटकारा मिल जाए। लेकिन दोस्तों एक ऐसा ही चमत्कार हुआ। मुझे आदत थी अमेरिकन डॉक्टर का जो पॉडकास्ट बोलते हैं, यानी कि सिर्फ सुनना जो पॉडकास्ट रहता है वो सुनने की मुझे आदत थी। तो ऐसे ही एक पॉडकास्ट के मैं संपर्क में आया, उसका नाम था द मॉडल हेल्थ शो। अमेरिका का बहुत बेहतरीन पॉडकास्ट है, अभी भी चालू है। और उसके जो मेंटर है वो है शॉन स्टीवनसन। और उनका मैंने पॉडकास्ट सुना और वो हमेशा उनके पॉडकास्ट में बताते थे कि अगर आप मशरूम की अगर कॉफी पिएंगे तो आपका ब्लड शुगर कम होता है। तो दोस्तों मैं तो ढूंढ रहा था कि कैसे मैं मेरे ब्लड शुगर कंट्रोल में लाऊं, तो मैंने इमीडिएटली गूगल पे सर्च किया। तो गूगल पे सर्च करने के बाद मैं डीएक्सएन के संपर्क में आया और उसके बाद का जो सफर है, ये जो सफर है दिसंबर नवंबर 2016 में चालू हुआ। नवंबर दो, 2016 से ऐसा एक भी दिन नहीं जिस दिन मैंने डीएक्सएन के प्रोडक्ट नहीं खाए। और आज, आज अगर आप मुझे अगर देखेंगे दोस्तों, now you can see me, my diabetes is well controlled, well controlled. मेरे, मेरे रिपोर्ट्स मैं आपको दिखा सकता हूँ, जो मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं उनको मैं दिखाता हूँ, वो देखते हैं, स्टोरीज देखते हैं मेरी। माय हाइपरटेंशन, मेरा बीपी जो है एकदम वेल कंट्रोल। पहले 150 100 आता था, अभी 120 80 एकदम कंप्लीटली नॉर्मल, 110 70, कभी भी चेक करिए।
Now I take very less injection insulin. Insulin का जो इंजेक्शन है 90 यूनिट से लेकर आज मैं आज की डेट में सिर्फ चौदह वन फोर चौदह यूनिट इंसुलिन लेता हूं। और डॉक्टर हर तीन महीने के बाद मेरा चार यूनिट कम करते हैं। मेरा H B A one C अगर छह के नीचे आया तो डॉक्टर मेरा चार यूनिट कम करते हैं। तो ऐसा ये सफर जो है कम करते करते आज मैं सिर्फ चौदह यूनिट इंसुलिन ले रहा हूं। मेरे शरीर में अगर आप देखेंगे तो सुबह पांच बजे मेरा दिन चालू होता है तो रात के ग्यारह बजे तक continue I am busy, continue कुछ ना कुछ करता हूँ, <laughs> बहुत बिजी रहता हूँ। लेकिन शरीर में एनर्जी कम नहीं होती, शरीर में का उत्साह कम नहीं होता। पहले नींद नहीं आती थी, अभी तो एकदम ऐसा बेड पर जा जाओ तो जाओ तो एकदम फट से नींद आ जाती है। तो ये चमत्कार क्यों हुआ दोस्तों, ये बदलाव मुझ में क्यों आया? क्योंकि मैंने ganoderma mushroom, lingzhi mushroom, reishi mushroom और उसके साथ साथ जो सुपर फूड्स है, जो हमारी जो डीएक्सएन कंपनी है उन्होंने जो बनाए हैं उसका मैंने स्वीकार किया। नवंबर 2016 से मैं आरजी, जीएल, आरजी यानी कि ऋषि ज्ञानो, जीएल यानी कि gano psyllium, two in one, lingzhi two in one coffee, noni juice और बाकी के सारे प्रोडक्ट्स, ऐसा एक भी दिन नहीं है जिस दिन मैं खाता नहीं हूं। और इसकी वजह से मेरे शरीर में जो भी ये बीमारियां हैं सब खत्म हो चुकी है। और दोस्तों दूसरी खास बात, डीएक्सएन में आने के बाद मुझे पता चला, मैं हमारे मेंटर से मिला। मेरे जो मेंटर है सुरेश दादाजी चरडे सर, मेरे जो मेंटर है जे के सिंह सर, इनसे मिला और उन्होंने मुझे बताया कि आप आपकी तो बीमारी को भगा सकते हैं, लेकिन साथ में आप जो प्रोडक्ट्स खा रहे हो, जो आपको जो प्रोडक्ट्स लगते हैं वो आप फ्री में भी खा सकते हो। <laughs> कोई देगा कि भाई फ्री में प्रोडक्ट्स? अरे डेफिनेटली मिलते हैं। आज मैं मेरे सिर्फ मेरे लिए नहीं, मेरे पूरे फैमिली के प्रोडक्ट्स मुझे फ्री में मिलते हैं पूरे। हाउ, वो जेके सिंह सर आपको बताएंगे कैसे, <laughs> क्योंकि उनका जो टॉपिक है वो इसी विषय पर है। So this is very very essential, right? तो दोस्तों आज मैं संक्षिप्त में आपको बताऊंगा कि ऋषि ज्ञानो क्या है, ऋषि ज्ञानो के बेनिफिट्स क्या है, उसके बाद स्पिरुलिना क्या है, स्पिरुलिना के बेनिफिट्स क्या है, ये जो है मैं संक्षिप्त में आपको बताऊंगा। तो मैं मेरा स्क्रीन दो मिनट में शेयर करता हूं। वन सेकंड, मैं ज्यादा डीप में नहीं लूंगा। <laughs> वन सेकंड, क्योंकि आज तो हमारे मेंटर बात करेंगे, तो आप आज मैं बहुत संक्षिप्त में आपको बताऊंगा benefits of reishi mushroom. Reishi mushroom के बेनिफिट्स क्या है, अगर आप इसका स्वीकार करेंगे तो आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, right. So this is very very essential to understand. ये आदमी आप देखिए, ली चिंग यून, 256 साल जिया, चाइना का आदमी है। कैसे जिया 256 साल? गूगल पे सर्च कीजिए। अरे भाई, ये सिर्फ हर्बल मेडिसिन खाता था, सिर्फ जिनसेंग खाता था, सिर्फ गैनोडर्मा खाता था, और उसके, इसका जो राज है कि ये 256 साल जिया। जस्ट सर्च ऑन गूगल, इसका नाम सर्च कीजिए। This is possible, <laughs> right. So ये बहुत जरूरी है दोस्तों कि ये आपको भी पता हो, right. This is very very essential that you should know this thing. तो ये गैनोडर्मा लूसिडम क्या है दोस्तों? ये गैनोडर्मा लूसिडम जो है, ज्ञान means shiny, derma means skin. ये जो है खाने के बाद आपके स्किन को एकदम शाइन देता है, राइट। और इसका जो एंसेंट एशियन नेम जो है, it is called lingzhi. Lingzhi यानी कि लिंक्वी मीन्स स्पिरिट प्लांट। और इसके अलग बहुत सारे नाम है, ऋषि है, 10,000 ईयर ओल्ड मशरूम है, मशरूम ऑफ इमोर्टैलिटी है, क्योंकि ये हमारे शरीर में मशरूम है। ये मशरूम अगर आप देखेंगे तो ये बहुत सालों से यूज किया जाता है, ये कुछ नया मशरूम नहीं है। 7000 सालों से टेसेली केव पेंटिंग्स में ये मशरूम पाया गया है। 5300 की जो ओल्ड नियोलिथिक ओड्जी आइसमैन है उसमें भी यह मशरूम पाया गया है। और जो एंसेंट राइटिंग्स है, yellow emperor's classics, traditional Chinese herbal, उसमें भी ये मशरूम पाया गया है। तो दोस्तों ये देखिए 7000 साल पुरानी तसेली केव पेंटिंग्स, और इसका और हमारा जो जेनेटिक कनेक्शन है ये बहुत सिमिलर है। ह्यूमन का डीएनए और मशरूम का डीएनए, ये प्लांट से भी ज्यादा हम सिमिलरिटी रखते हैं, मोर देन 50%। इसलिए जब भी हम मशरूम खाते हैं दोस्तों तो ये हमारे बॉडी में बहुत अच्छी तरह से घुल मिल जाता है, राइट। तो दोस्तों, लेकिन हमारे DXN के पास ऐसा खास कौन सा मशरूम है? तो हमारे जो दातुक डॉक्टर लिम सियोजिन है, इनका जो आविष्कार है, ये 6 डिफरेंट जातियों से जो बेहतरीन जातियां है मशरूम की, जिनके, जिनके ऊपर उन्होंने रिसर्च किया, 10 सालों तक रिसर्च किया, और उसमें से 100 जातियां, more than 100 species of Ganoderma he researched, and out of that only 6 varieties he selected that are best for human beings. और उसकी जो वो 6 में से एक छह का कॉम्बिनेशन मिलाकर उन्होंने एक ऐसी वैरायटी तैयार की जिसके बहुत सारे अच्छे बेनिफिट्स हमारे शरीर के ऊपर है। आज जो हम मशरूम खाते हैं ये इन सारे छह वैरायटीज का मिश्रण है, कॉम्बिनेशन है, राइट। सो दोस्तों, गैनोडर्मा जो है यह किंग ऑफ एडाप्टोजन कैटेगरी में आता है, उसे किंग ऑफ एडाप्टोजन कहते हैं। एडाप्टोजन यानी कि क्या, जितना दिन आप इसे खाओगे खाओगे उतने दिन आपको उसके बेनिफिट्स मिल जाएंगे। जिस दिन आप खाना बंद करोगे उसके फायदे मिलना बंद हो जाएंगे, लेकिन अगर आप बंद करोगे तो आपको उसकी आदत नहीं गिरेगी या आपको उसका नुकसान नहीं होगा। इसलिए इस ऋषि मशरूम को किंग ऑफ एडाप्टोजन कहा जाता है। और दोस्तों, गैनोडर्मा लूसिडम के जो बेनिफिट्स है ये साइंटिफिकली प्रूवन है। These are scientifically proven. अगर पबमेड, हमारा मेडिकल लिटरेचर में पबमेड है, पबमेड में अगर आप सर्च करेंगे गैनोडर्मा लूसिडम तो आपको ऐसे बहुत सारे रिसर्च पेपर्स आप वहां पर पाएंगे। और W W dot Rishi dot com पर कॉम पर अगर आप जाएंगे तो वहां पर ऑलरेडी गैनोडर्मा पर जो भी रिसर्च मौजूद है वो सारा रिसर्च एक जगह पर आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो गैनोडर्मा के बेनिफिट्स क्या है? तो गैनोडर्मा जो है इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है दोस्तों। यहाँ पर मैंने कुछ बेनिफिट्स यहाँ लिखे हैं। तो ये डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, इन सारी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स में तो बहुत मददगार साबित करता है दोस्तों। लेकिन ये जो है आपका कोलेस्ट्रॉल, खून में का जो कोलेस्ट्रॉल है जिसको हम बैड चर्बी जैसे कहते हैं, जिसकी वजह से हार्ट अटैक आता है, स्ट्रोक आता है, वो भी कम करता है। आपका जो रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, इन्फ्लेमेशन है, वो कम करता है। कैंसर में बहुत उपयोगी है। आपका इम्यून सिस्टम अच्छा स्ट्रेंथन करता है। आपके जो शरीर में जो बैक्टीरिया है, वायरसेस है, उसको घुसने नहीं देता। और दोस्तों सबसे खास बात जो है, आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होने नहीं देता। आपकी जो बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लाजिया जिस जो ओल्ड एज में होता है, जिसकी वजह से जो पेशाब है वो बारीक होता है, उसमें भी ये बहुत मददगार है। वेट लॉस करने में बहुत मददगार है। जो अल्कोहल पीते हैं, जो लोग दारू पीते हैं, जिनको सिरोसिस है, उनके लिए भी मशरूम हमारा बहुत मददगार है। जिनको हाई ब्लड प्रेशर है, जिनको स्ट्रेस है, ये स्ट्रेस रिलीवर है, पेन किलर है। हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन में, viral इन्फेक्शन में, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में, लीवर डिसीज में, किडनी डिसऑर्डर्स में, एचआईवी डिसीज में, क्रोनिक फटीग सिंड्रोम में, अल्टीट्यूड सिकनेस में, इंसोम्निया में, पॉइजनिंग में, स्टमक अल्सर्स में, इन सारी बीमारियों पर ये दोस्तों बहुत बहुत मददगार है। और इसके जो बेनिफिट्स है वो अगर देखेंगे तो हमारा ब्रेन फंक्शन इंप्रूव करता है, हमारा ब्लड शुगर बैलेंस करता है, हमारा पैनक्रियाज का फंक्शन सुधारता है, हमारा स्किन का टेक्सचर इंप्रूव करता है, हमारे स्किन जो है उसको डीजनरेट नहीं होने देता, हमारा एजिंग <clears throat> वो कम करता है, हमारा मेटाबॉलिज्म बूस्ट करता है, हमारे शरीर से टॉक्सिन रिमूव करता है यानी कि डिटॉक्सिफिकेशन करता है, हमारे आर्टरीज में ब्लॉकेजेस नहीं होने देता, हमारा लीवर फंक्शन सपोर्ट करता है, हमारा ऑक्सीजनेशन जो खून में जो ऑक्सीजन होता है वो ऑक्सीजनेशन बहुत इंप्रूव करता है, फ्री रेडिकल्स जो है वो निकाल देता है, हमारा सेक्सुअल फंक्शन भी इंप्रूव करता है। दोस्तों इतने सारे अगर बेनिफिट्स आपको इस मशरूम से अगर मिल जाए तो why should not we consume this mushroom? Because it is called king, king of the herb, that's why it should be consume दोस्तों। इसलिए ये जो है ये मशरूम हमें खाना चाहिए। आप ये देखिए मेरा टेस्टिमोनियल यहाँ पर दिखा है, ये अगस्त 2016 का मेरा पिक्चर, आप सिर्फ मेरा फेस देखिए अगस्त 2016 में मैं कैसा था, और ये देखिए जुलाई 2020 में रिसेंटली 2020 में ये मैंने पिक्चर लिया था, अभी 2022 में अभी का पिक्चर मैंने यहाँ पर नहीं डाला है, लेकिन ये 2020 का ये देखिए पिक्चर, फेस देखिए, ये चेंज देखिए, ये बदलाव जो है ये हुआ है सिर्फ एंड सिर्फ गैनोडर्मा की वजह से दोस्तों, राइट। तो ये आपको पता होना चाहिए। हमारा बहुत सारे प्रोडक्ट्स है, सप्लीमेंट्स कैटेगरी में बहुत सारे प्रोडक्ट्स है। ये देखिए सप्लीमेंट्स कैटेगरी, ये ब्यूरेजेस कैटेगरी, ये पर्सनल केयर कैटेगरी, इसकी सारी जानकारी आपको हमेशा मिलती रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा ये जो कुदरत का नाजायज तोहफा है ये हमें जरूर जरूर एक्सेप्ट करना चाहिए, खाना चाहिए, रोजाना खाना चाहिए। हम सिर्फ हम नहीं, हमारे फैमिली को भी खिलाना चाहिए, हमारे रिश्तेदारों को खिलाना चाहिए, हमारे फ्रेंड्स को खिलाना चाहिए। ये कुदरत का एकदम नाजायज तोहफा है, इसको किंग ऑफ द हर्ब कहते हैं। और उसके साथ साथ हमारे पास क्वीन ऑफ द nutrition भी है, nutrition की रानी जिसे हम स्पिरुलिना कहते हैं। और उसके तीन कैप्सूल अगर आप खाएंगे तो उसमें एक किलोग्राम ग्रीन लीफी वेजिटेबल का पावर है। और स्पिरुलिना तो बहुत सस्ती है दोस्तों, spirulina is very very means powerful. सिर्फ दो सेकंड लूंगा मैं स्पिरुलिना के बारे में आपको बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि ये स्पिरुलिना जो है, so this is this is another super food that our DXN has very good. This super food जो है ये सुपर फूड हमारे शरीर के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। ये स्पिरुलिना जो है बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये स्पिरुलिना जो है अगर आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, ये स्पिरुलिना के बेनिफिट्स देखिए, कि ये स्पिरुलिना जो है it is the most protein dense food on this planet. इसमें प्रोटीन की मात्रा जो है सबसे ज्यादा होती है। इसका जो वेट है इसमें तो दोस्तों ये बहुत जरूरी है।
भाई नहीं लगा।
इसे इसमें क्लोरोफिल बहुत ज्यादा मात्रा में रहता है, इसे हम ग्रीन ब्लड कहते हैं। It is the rich source of geo zeaxanthin, it is the number one nutrient for vision. इसमें फाइकोसाइनिन की मात्रा रहती है जो वेरी रेयर पिगमेंट है, ब्लू ब्लू ग्रीन पिगमेंट है, इसकी वजह से इसे ब्लू ग्रीन अलगी कहते हैं। और ये जो है हमारे स्टेम सेल को जो है स्टिमुलेट करता है। सो इसकी वजह से जो है स्पिरुलिना खानी चाहिए। ये रिच सोर्स ऑफ मैग्नीशियम है जो हमारे शरीर में 300 से ज्यादा बायोकेमिकल रिएक्शंस को लगता है और इसकी डिफिशियंसी हर एक इंडियंस को है दोस्तों। और हर एक वेजिटेरियन को प्रोटीन की बहुत चिंता रहती है कि उसको प्रोटीन कहाँ से मिले, तो ये जो है स्पिरुलिना अगर वो लेता है तो उसकी जो वो जो प्रोटीन का जो ये है वो खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो दो सुपर फूड है, गैनोडर्मा, स्पिरुलिना और तीसरा और एक सुपर फूड है नोनी यानी कि मोरिंडा सिट्रोफोलिया, ये तीन सुपर फूड अगर डेली आप अगर खाएंगे तो डेफिनेटली आपका हेल्थ जो है ये टॉप गियर में रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैं यहाँ पर मेरा प्रेजेंटेशन खत्म करता हूँ।